NDRF की टीम ने कुछ बच्चीयों को रेस्क्यू करके निकाला है इस राजेंदर नगर की इलाके से जानना की कोशिश करते हैं क्या इस्तिती रही कर सकते हैं कब से फसिब हैं मैं बताना यह चाहूंगे कि यहां कि जो अभी जो प्रेजेंट कर निशन है वो बहुत वर्स हो चुकी है जस्ट बेकॉस कि ना इलेक्रिसिटी इस एरिया में लास्ट ट्वेंटीफोर तो इन फार्टी हीटार से एलेक्रिसिटी नहीं है मोत मदो को लिए तो फैसके दूर दूर से बहुड़ परबहुत मोड़िशे है और खाने का आड़ सारी अपर फसंद जो से इलेक्रिसिटी नहीं है पुड़ा पानी है यहादा पानी है इतना इतना पानी है हम लोग के घर में बस इतना पानी जाए नहीं जाए नहीं पूरा ओवरफ़लो हो गया अंकल पूरा अपानी में डूब चुका है और जिस तरह से आप देख सकते हैं किस तरह से लोग जो है वो बचा कर लाया जा रहा है पिछले दो दिनों से लगातार ये लोग फसे हुए थे विजली नहीं है इस इलाके में खाने पीने की दिक्कत है तमाम मुश्किले हैं मुझे लगता है कि वोट और मंगाने की जरूरत है क्योंकि बहुत सारे लोग इस इलाके में अभी भी फसे हुए हैं SDRF के second in command केके जहां से बात करते हैं कि क्या इस्थिती है खास दोर पर पटना में जहां पर rescue operation चला जा रहा है यह बताईए जो अभी यह इलाका है राजंदर नगर का काफी हम देख रहे हैं कि बहुत सारे लोग फसे हुए हैं और बोट की आपकी संख्या कितने हैं कि जितना लोग फसे हुए इस इसाब सो देखा जाया तो अभी और ज़रूरत पर सकते हैं क्या इस्थिती के हैं पर ले कि समस्य आ रही है वो लोग अपने अपने घर जाना चाह रहे हैं कल सोस्टल में से कल कंकरबाग में से लगबग 30 गल्स को उनके रिस्पेक्टिव पैरेंट्स के आने के बाद उनको अपने घर में बेजने के लिए अज कंकरबाग और आजंदरनगर के लागा के लिए पतना डियम ने छे अलग अलग टीम बांट करके उसमें एस्डी आरफ और अंडी आरफ के ट्रोप्ष को लगाया है अभी हम लोग 38 बोट लेकर के यहां पतना में बिविन एच्छे जगों में जा रहा हैं जिसमें सीकी छे बोट हम लोग रहें और अन्तरगत में दोनों टीम का संजूक तृप सई यह काम हो रहा है और हर एक टीम के साथ में एक-एक senior deputy collector या ADM को लगाया गया है जो खाने के लिए भी वेवस्ता करेंगे, पानी, पीने के पानी का वेवस्ता करेंगे अभी पीने के पानी आ रहा है बोतल को रूप में, खाने का समान आ गया है तो जिसको जिसको जिस तरह की requirement होगी, डॉक्टर की टीम भी आ रही है और सब के साथ में DM साब खुद ही जाएंगे, जगे-जगे पर DM साब यहीं खड़े हैं और सब लोगों को इस अहालात को कितना कैसे आखते हैं, कितना मुश्किलों भरा दौर है क्योंकि इस तरह का दृष्ट पटना में पिसे दो दसक में तो नहीं दिखने हैं जी, हम सही कर रहे हैं राजिंदरनेगर के इलाके में जो दिनकर चोड़ा हैं, वहां पे लगबग 6 फीट से अधिक पानी जमा था कल तकी 6 फीट से अधिक पानी जमा हो गया था तो लोगों को अपने दैनिक जो काम होता है, उसके बाहर निकलना पड़ता है खास के पानी के समस्या हो रही है, इस Kitty तो बहुत ही खराब होते जा रही है तो इसमें सब लोगों को मिल करके सामई कर दोसे प्रैस करना होगा जो उपर वाले घरों में हैं या जिनके पास पानी के वevastता है अगल वगल आपस में सहीजों करके भी बहुत सारा काम को सलूशन करके इस समस्य को निम्टाना होगा तो ये थे केके जहाजों की बता रहे थे जो हालात हैं काफी मुश्किल भरे दोर से गुजर रहा है ये इलाका और बिजली नहीं है पीने का पानी नहीं है और जो खाने पीने का समान है वो भी काफी सिमित है तो बचाओ के साथ साथ राहत भी पहुँचाने की जरुवत होगी इस इन इलाकों में कैमरमें दीपक कुमार के साथ सुजीत कुमार जहा पटना आज तक